लेकिन Ichabod के लिए एक समस्या थी। कस्बे के सारे नौजवान कैटरीना की तारीफ करते थे और एक नौजवान ऐसा था जो उसकी बहुत ज्यादा तारीफ करता था। वो उससे शादी भी करना चाहता था। इस आदमी का नाम Brom Bones था। Brom Bones Ichabod से बहुत अलग था। वो लंबा और सुंदर था, उसका शरीर तगड़ा और मजबूत था और उसके बाल छोटे, काले, घुंघराले थे। वो बहुत बहादुर नौजवान था और एक नंबर का घुड़सवार था। वो अक्सर घुड़दौड़ में भाग लेता था और हमेशा उनमें जीत हासिल करता था। Brom Bones किसी चीज से नहीं डरता था। वो लड़कों की एक टोली का नेता था। वो लड़के Brom की बड़ाई करते और हर जगह उसके साथ घूमते रहते। कभी कभी इलाके के लोगों को देर रात सड़क पर घोड़ों की आवाज सुनाई देती थी। वे एक दूसरे से कहते, ये Brom Bones और उसके दोस्त हैं। Brom Bones को लोगों के साथ मजाक करने में मजा आता था। वो बुरा आदमी नहीं था, बस उसे मौज मस्ती करना पसंद था। Brom Bones अक्सर कैटरीना को देखने के लिए बाल्टस वान टेसल के फार्म पर जाता था। जब इलाके के बाकी लड़कों ने Brom के घोड़े को वैन टेसल के फार्म हाउस के बाहर देखा तो वे उदास होकर बोले, अब कैटरीना हमसे बात नहीं करेंगी। Brom उसका दिल आसानी से जीत लेगा और हम Brom से लड़ना नहीं चाहते। इसलिए बाकी सभी ने कैटरीना का प्यार जीतने की कोशिश करना बंद कर दिया। बाकी सभी ने बस Ichabod Crane को छोड़कर। Ichabod Brom Bones और कैटरीना से उनकी मुलाकात को लेकर चिंतित नहीं था। वो खुद उससे मिलने जाने लगा। और जब schoolmaster घर आता तो कैटरीना के पिता खुशी से अपना हुक्का पीते। जब वो अपना काम करती तो उसकी माँ गाना गाती। जब Ichabod Katrina के साथ टहलने जाता या जब वो घर के बाहर उसके साथ बैठकर बातें करता तो वे दोनों मुस्कुराते। सभी वैन टेसल्स खुश थे। लेकिन जब Brom Bones ने Ichabod की कैटरीना से मुलाकात के बारे में सुना तो वो खुश नहीं हुआ। वो चिल्लाया, क्या वो बदसूरत schoolmaster Katrina से मिलने आता है? मैं उससे लड़ूंगा, उसे नीचे गिरा दूंगा और उसके ही स्कूल में एक शेल्फ पर रख दूंगा। लेकिन Ichabod Brom से लड़ना नहीं चाहता था। Ichabod ये जानता था Brom बहुत ताकतवर है और वो कोई भी लड़ाई आसानी से जीत सकता है, इसलिए वो Brom से दूर रहता। इससे Brom और भी चिढ़ गया।
Brom ने कहा, मैं उससे अपने हाथों से नहीं लड़ सकता, क्योंकि वो मेरे करीब नहीं आएगा। तो अब मैं उससे लड़ने का दूसरा तरीका आजमाऊँगा। उसने schoolmaster के साथ चालाकी शुरू कर दी। सबसे पहले Brom और उसके दोस्त एक रात Ichabod के स्कूल में पहुँच गए। उन्होंने सारा फर्नीचर इधर उधर फेंक दिया। अगले दिन Ichabod बहुत डरा हुआ था। उन्होंने सोचा, किसी दुष्ट आत्मा ने ये किया है। इसके बाद Brom ने अपने कुत्ते को डरावना शोर करना सिखाया। फिर वो कुत्ते के साथ स्कूल के बाहर इंतजार करने लगा। जब भी Ichabod गाता, कुत्ता भयानक शोर करता। Ichabod के सभी स्टूडेंट्स हंसते। सर्दी की एक दोपहर Ichabod अपने विद्यार्थियों के साथ स्कूल में था। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। जब Ichabod ने इसे खोला तो उसने बाहर बाल्टस वान टेसल के एक नौकर को देखा। नौकर ने कहा, आपको आज रात वैन टेसल फार्म में एक पार्टी में इनवाइट किया गया है। क्या आप आएँगे? ओह हाँ, Ichabod ने कहा। वो बहुत खुश और उत्साहित था। उसे भी बहुत अच्छा लगा कि Katrina के माता-पिता ने उससे पार्टी के लिए पूछा। शायद वे वास्तव में उसे पसंद करते हैं और चाहते हैं कि वो उनकी बेटी से शादी करे। वो खुश था और पार्टी में Katrina से मिलने वाला था। उसने उस दिन अपने स्टूडेंट्स को एक घंटा पहले घर भेज दिया। इस बात से उनको बहुत अचरज हुआ, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था।